मेरी ज्योतिर्लिंग यात्रा की सीरीज में आज हम बात करेंगे शिव के चौथे ज्योतिर्लिंग ओमकारेश्वर ज्योतिर्लिंग की। ओमकारेश्वर ज्योतिर्लिंग मध्य प्रदेश के खंडवा जिले के विंध्याचल पर्वत पर शिवपुरी नामक द्वीप पर नर्मदा नदी के तट पर स्थित है। ओमकारेश्वर में भगवान शिव के दो ज्योतिर्लिंग विद्यमान हैं। पहला ओमकारेश्वर तथा दूसरा ज्योतिर्लिंग है ममलेश्वर। इन दोनों ज्योतिर्लिंगों की गणना एक ही ज्योतिर्लिंग के रूप में की जाती है। ऐसी मान्यता है कि भगवान शिव रात्रि विश्राम के लिए यहाँ आते हैं। ओमकारेश्वर मंदिर में भक्तों का अंबार लगा रहता है, जिससे भोले के चरणों में ज्यादा समय बिताने का मौका मिलता है। यदि आपके पास समय कम है और आप भगवान शिव के शीघ्र दर्शन करना चाहते हैं तो आप वीआईपी टिकट लेकर शीघ्र दर्शन कर सकते हैं। वीआईपी टिकट का मूल्य तीन सौ रुपये है। ओमकारेश्वर ज्योतिर्लिंग के दर्शन के पश्चात ममलेश्वर ज्योतिर्लिंग के दर्शन करना अनिवार्य है, अन्यथा आपकी यात्रा अधूरी मानी जाएगी। ममलेश्वर ज्योतिर्लिंग को अमरेश्वर ज्योतिर्लिंग भी कहा जाता है। अब बात करते हैं वहां रुकने की, तो आप ओमकारेश्वर एक दिन में घूम लेंगे। ओमकारेश्वर में रुकने के लिए धर्मशाला, होटल व मंडी ट्रस्ट का भक्त निवास है। यहाँ पर आपको 1000 से 1500 तक में दो लोगों के लिए होटल इजीली मिल जाएंगे। बात करें यदि हम वहाँ खाने की, तो वहाँ पर पर्सन कॉस्ट पर डे का तीन सौ रुपये लगेगा। अब बात करते हैं कि वहाँ जाया कैसे जाए। यदि आप ओमकारेश्वर दिल्ली से जाते हैं तो दिल्ली से ओमकारेश्वर की दूरी लगभग 960 किलोमीटर दूर है। ओमकारेश्वर जाने के लिए दिल्ली से इंदौर और इंदौर से ओमकारेश्वर जाना सुगम रहेगा। दिल्ली से इंदौर आप ट्रेन, बस व फ्लाइट तीनों से ही जा सकते हैं। अगर आप ट्रेन से जाते हैं तो दिल्ली से इंदौर जाएं। इंदौर रेलवे स्टेशन के थोड़ी दूरी पर ही बस स्टैंड है। यहाँ से आपको ओमकारेश्वर के लिए बसें मिल जाएंगी। अगर आप फ्लाइट से ट्रैवलिंग करते हैं तो इंदौर एयरपोर्ट से बस स्टैंड लगभग 12 किलोमीटर दूर है। एयरपोर्ट से आप टैक्सी लेकर बस स्टैंड व बस स्टैंड से बस के द्वारा ओमकारेश्वर जा सकते हैं। यदि आप चाहें तो एयरपोर्ट से सीधे टैक्सी से ओमकारेश्वर जा सकते हैं, लेकिन यह थोड़ा कॉस्टली पड़ेगा। अब बात करते हैं वहाँ के एक्सपेंस की, तो इसमें आने जाने दोनों तरफ का खर्च इंक्लूड है। अगर आप अपनी यात्रा ट्रेन के स्लीपर क्लास से करते हैं तो ट्रेन का किराया लगभग नौ सौ रुपये, बस दो सौ, होटल साढ़े सात सौ, फूडिंग तीन सौ, लोकल कन्वेंस डेढ़ सौ, टोटल खर्च आपका तेईस सौ रुपये आएगा। अगर आप अपनी यात्रा ट्रेन के थर्ड एसी से करते हैं तो आने जाने किराया चौबीस सौ, बाकी bus, hotel, fooding, local conveyance same रहेंगे। टोटल कॉस्ट आपकी आ जाएगी अड़तीस सौ रुपये। यदि आप अपनी जर्नी फ्लाइट से करते हैं तो आने जाने का किराया तीन हज़ार रुपये, बस, होटल, फूडिंग सेम रहेंगे, लोकल कन्वेंस दो हज़ार, टोटल कॉस्ट आ जाएगी आपकी पर पर्सन बासठ सौ पचास रुपये। इसमें फ्लाइट और लोकल कन्वेंस घट बढ़ भी सकता है, यह आपके ऊपर डिपेंड करता है कि आप फ्लाइट कितने दिन पहले बुक करते हैं।
अगर आपको हमारी ये वीडियो अच्छी लगी हो तो इसे लाइक और शेयर करें। यदि कोई डाउट हो तो कमेंट करके पूछें। आगे और ऐसी वीडियोस पाने के लिए चैनल को सब्सक्राइब करें और बेल आइकन को प्रेस करें। Thanks for watching.